बिस्पिल्लाइ रुमानी रहीम, असलाम अलेकुम और रह्मतुलाइव बरकातू आज की दवा एब्रोटेनम मैं हूँ डक्टर मुहमद हमिद अंसारी सक्खर सिंद्ध पाकिस्तान से हूमियोपेथिक में अब्रोटेनम जो रुशनास कराई और प्रूफ किया वो डक्टर कशिंग और डक्टर गेट शेल ने किया वजिटैबिल किंडम से इसका तालुक है। और वेजिटैबिल किंडम भी कहते हैं से प्लान्ट किंडम । दोनो दोनो किंडम में इसका शुमार होता है। टूबर्कलोसिस इसका मिजाज है। ये दवा खुसान बच्चों के अमराज में इस्तामाल होती है इसे हम बच्चों की दवा भी क्या सकते है ऐसे बच्चे जो सुखे का शिकार हो मेरासमस का शिकार हो उसमें ये बहुत ही जादा मुफीद दवा है इसका सुखा मेरासमस नीचे से उपर की तरफ चलता है धीरे धीरे नीचे से उपर की तरफ चलता है सबसे पहले पैरों में उस जो है वो खुशक कमजोरी शुरू होगी पाउं का गोश आहस्ता आहस्ता खतम होना शुरू हो जाएगा और फिर वो आहस्ता आहस्ता पिंडलियां पिंडलियों से रान रान से फिर पेट कमर का हिस्सा और फिर उसके उपर चड़ता जाएगा इस तरह से ये आहस्ता आहस्ता इसका मेरासमस का मरीज जो हता है मेरासमस एटेक करता है अबरोटेनम के मरीज पे इसकी बिमारी एक जगा से दूसरी जगा पर चले जाना इसका ये दूसरा की सिम्टम है यानि कि इन्तकाल मर्ज जैसे जोडों का दर्द हुआ तो वहां से वो फारिक हुआ जोडों का दर्द ठीक हुए तो उसको दिल का अर्जा हो गया इस हाल ठीक हुए तो उसको जोडों का दर्द हो गया कभी कब्स थी तो एक दम इस हाल शुरू हो गए या कब्स के साथ दिल कब्स ठीक हुई तो दिल का मर्ज शुरू हो गया इस तरह से इसमें जो है इंतकाले मर्ज होता है मम्स हो गए जिसे हम मम्स कहते हैं कनपड कहते हैं कनपड हुए उसके बाद टेस्टीज में सूजन शुरू हो गई टेस्टीज में पेन शुरू हो गया दर शुरू हो गया या खावातीन में औरीज सूज जाएं औरिज पे वरम आ जाए उनके तो उसके बाद उनके जो है मंस के बाद जो है ना मंस ठीक हुई तो औरिज में पेन आ गया हर्मोनल डिस्टरिमेंस आ गई इस तरह के मर्ज इंतकाले मर्ज कैलाते है कि एक मर्ज अभी ठीक नहीं हुआ होता या पूरी तरीके से ठीक नहीं हुआ होता कि मर्ज दूसरी जगर कनवर्ट हो जाता है इस हाल और कब्स अदल बदल कर इसका मर्ज डैरिया इस हाल होने के बाद अच्छा महसूस करता है हमें ये अलामत बोरेक्स में भी मिलेगी आच्छा में बोरेक्स के भी बच्चे ayर्या पूटी आने के बाद वो बच्चा बड़ा रेलेक्स हो जाता है इस तरीके से इस दावा में भी अबरेटेनम की दावा में भी बच्चा जो है वो डैरिया के बदल या कब्स में खुलकर पखाना आ जाये तो बच्चा अपने आपको बहुत बहुतर महसूस करता है नाफ से पानी का रसाओ होना या खून मिला पानी या खून का रसाओ होना ये शीरखवार बच्चे दूद पीते बच्चों के अंदर ये सिम्टम पैकुलर सिम्टम है मकसूस सिम्टम है पाई जाती है उनकी नाफ से पानी का सा इखराज या खुन मिला मवाद का इखराज का होना ये इसकी में सिम्टम है। इसकी अलामात शाम को और रात को बढ़ जाती हैं। थंडी नमदार हुआएं इसे तकलीफ देती हैं। दर्दों की जगा बदलते रहना कि पहले यू समझ लें कि कभी एडी में दर्द हुआ एडी से पिंडली में आगिया पिंडली से पेट में आगिया पेट से कमर में आगिया कमर से रान में आगिया मुस्तकिल जगाएं बदलता रहेगा दर्द। चेंजेबी पेन हाजमा बेहत खराब रहता है इसमें अच्छी से अच्छी घज़ा खाने के बावजूद मरीज कमजोरी का शिकार होता रहता है सुखे का शिकार होता है मरीज में नातावानी होती है कमजोरी बेंता होती है इन्हें ढाल रहता है इसके पेट इसका जो अबराटेनम का मरीज होता है जो सुखे का मरीज होता है मिरासमस का मरीज होता है उसका पेट बाहर को निकलावाता है धोल की तरह एक बिल्कुल अलग से ये मिरासमस की मकसूस अलामत है कि आपको बिकल अलग से सुखे का मरिज आप देखें तो उसकी टांगें बाजू सुखे वे होंगे चेरे पे हड़िया नजर आ रही होंगे सीने की पसलियां आप गिलने मगर उसका पेट जो है बाहर की तरफ निकला वागा धूल की तरह इंतहाई बद्बुदार जब भी कह करेगा बद्बुदार कह करेगा इसको ऐसा लगता है कि पेट में पानी तेर रहा है या मेरा पेट पानी में या पेट जो है ना वो मेरा पानी में लटका हुआ हुआ है ये भी एक इसके मक्सूस अलामत है पेट में तनाओ कासा एसास काटने वाला कटिंग पेन जलनदार दर्दें ये अबरेटेनम में पाई जाती है पेट में इस तसका पेट का इस तसका जिसे हम जिलूंदर कहते हैं वो भी इसमें पाया जाता है वो भी च्छीक होता है डैरिया के अंदर इस हाल में खेर हजम शुदा घिजा के टुकड़े चावल खाली है तो चावल के टुकड़े बाहर निकल रहे है दलिया के टुकड़े बाहर निकल रहे है रोटी खाली तो उसके टुकड़े खेर हजम शुदा साबुत के साबुत जैसे खाई हो ऐसी ही निक इंतकाल है मर्ज में इस हाल डेरिया हुआ बच्चे को डेंटेशन के जाने के अंदर वाल्देन ने या डाक्टर ने उसको एक्दम रोकने की दवा दे दी और डेरिया रुँग गया और डेरिया रोका तो बच्चे को जो हुएना सुखे का मर्ज हो गया हैं तो इसको जो है ना ये सूखे का मर्ज हो गया ये कमजोर पर कमजोर हो जा रहा है हम तो बहुत अच्छा खिलाते हैं पिलाते हैं उसके बावज़ुद बच्छा कमजोर हो जा रहा है तो आपको ये जो symptom मिले तो फिर आप abrotenum को यूज़ कीजिए इन्शाला बहुत अच्छा result मिलेगा abrotenum में डारिया के दब जाने के बाद पाइल्स का हो जाना जिसमें जलनदार दर्दें और कभी कभी जलन भी महसुस होती है जलनदार दर्दें होती है इसके मस्से बाहर की तरफ होते है इसके मरीज को खाने में चॉकलेट चटनिया खटी चीजें गोश्ट पसंद होता है ये बड़ा शौक से चाकलेट खाता है चटनिया चाटता है और गोश्ट जो है वो भुनावा गोश्ट या सालन गोश जो है बोड़ा पसंद करता है इसके एक अलामत और भी बड़ी मक्सूस है कि एवरेटेनम के मरीज को अगर दर्द वाली जगा को वो बार बार हिलाएगा तो उसको सकून मिलेगा जैसे अगर इसकी उंगली में दर्द हो रहा है तो उंगली को ऐसे बार बार आगे पीछे हिलाता रहे आगे पीछे घुलाएगा तो सकून मिलेगा या गुठने में दर्द है गुठने को बार बार आगे पीछे करेगा चलता रहेगा उसको हरकत से सकून मिलता है इसके मरीज को डर्द वाली जगा पे इस दावा के मरीज का चेरा बिलकुल से मुट्जाया वा होता है, पीला, जर्दुआ वा हुआ होता है, बूरों का सा जुरियां दार, आँखें अंदर को दसी हुई, चेरे की हडियां गिलनें, पस्काइér किलनें, कमर की बक्छाइः किलनें, आप उसकी टांगों की, हडिया को आप नाप लें ऐसा उसकी कहफियत हुई होती है सेवाई पेटके इसका जो अबरेटेनम का मरीज होता है वो अपने सर को सही तरीके से सहारा नहीं दे पाता और जैसे आम रूटीन में एक नॉर्मल इंसान सर को उठाए रखता है इसका इसका अबरेटेनम का बच्चा जो ह या आगे की तरो जोकी रहती है बच्चों में खासतों फर उसकों नो जाईधा बच्चों में फोतों में कस्यों में पानीका उतरा आना हैड्रोसिल जूस्टेक्ल टेस्टीज उस्में बहुत अच्छा काम करती है इस दवा का बच्चा इंताही चिड़चड़ा डर पोक खौफज़दा जिद्धी होता है इस दवा का बच्चा पस्त हिम्मत और हद से ज़ादा चिड़चड़ा होता है ऐसा जिद्धी के बहरहमी पे उतराता है बेह रहम महसूस हो रहा होता है ऐसा जिद्धी पना दिखाता है इसका मरीज दिमागी लिहास से बेंठा कमजोर होता है दिमागी महनत नहीं कर सकता है जूँ ही दिमागी महनत करता है उसके सर में दर्द होना शुरू हो जाता है अपने आपको ठका हरा सा महसूस करता है और द तोड़ी देर के बाद जब खोशिच करता है तो उसके अंदर फिर यही कहफित होती है तुसलिए दिमागी लिहाज से यह बहुत जादा कमजोर होता है यह अबरोटेनम के ओपर एक छोटा सा मकसूस लेक्चर छोटी दवा पर बहुत बड़ा काम करने वाली बच्चों को जि जियां बखशनेग वाली दवाईईों में शमार होता है आई अल्लाय हम सबका हम्यों आसिर हो ल्ल्ह तव के इल्मे अजाफा फरमा से धुआ है आई लोट वाक से दुआ हैं कि हम दुखी इंसानित की खिदमत करते रहें और अपने ऑल्म में अजाफा करते रहें आई झाल झाल